सब्सक्राइब कीजिए best tech help channel को और ये घंटे को दबा दीजिए ताकि आने वाले videos की जानकारी सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके, वो भी बिल्कुल फ्री में, बिल्कुल फ्री में। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि YouTube से मेरा फर्स्ट पेमेंट आया है, तो कब और कितना आया है, कितना समय लगा है, तो चलिए हम बताते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए। सत्ताईस नवंबर दो हज़ार अठारह को मुझे गूगल के जो एडसेंस है उससे पेमेंट के लिए ईमेल आया सत्ताईस नवंबर, और बैलेंस जो है क्रेडिट हुआ हमारे अकाउंट में तीस नवंबर दो हज़ार अठारह को, यानी तीन दिन का समय लग गया। चूँकि हमारे बैंक में बी आई सी कोड यानी स्विफ्ट कोड नहीं था, इसलिए तीन दिन का समय लग गया। तो आपको हम बता दें कि एक साल दो महीने में मेरा फर्स्ट पेमेंट मिला है youtube के द्वारा, यानी कि चौदह महीने लग गए। तो चौदह महीना में मेरा पहला पेमेंट आया है, बड़ा अच्छा लग रहा है। और कितना आया वो भी बताऊंगा। ये अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, तीन महीना लग गया मुझे सौ डॉलर पार करने में। मिनिमम सौ डॉलर जब आपके अकाउंट में होते हैं गूगल एडसेंस तभी पेमेंट करता है। तो तीन महीने में मुझे एक सौ डॉलर पार करना पड़ा, मतलब समय लग गया था। तो कुछ स्क्रीनशॉट्स हम आपको दिखाएंगे। तो तीन महीने यानी कि एक साल दो महीने में मेरा सौ डॉलर का आंकड़ा पार हुआ है, तो पहला पेमेंट मिला है। तो कुछ हम बैंक का आपको डिटेल दिखा देते हैं। तो हम नेट बैंकिंग यूज करते हैं, तो यहाँ हम लॉगिन करके आपको स्क्रीनशॉट दिखा देंगे। कुछ सेंट्रल बैंक में हमारा बैंक में अकाउंट था और हमारे पूरे इस स्टेट में स्विफ्ट बी आई सी कोड नहीं था, तो मैंने मुंबई का स्विफ्ट कोड का यूज करके अपने अकाउंट में बैलेंस मंगवाया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। वो आ गया बड़ा ही आसानी से, मुझे कुछ करना नहीं पड़ा। तो यहाँ पे फर्स्ट में देख सकते हैं कि क्रेडिट इंटरेस्ट हुआ, फिर नीचे तीस तारीख को क्रेडिट हुआ आठ हज़ार एक सौ चौंतीस रुपया, जो कि मेरे अकाउंट में आया है आठ हज़ार एक सौ चौंतीस रुपया फर्स्ट पेमेंट। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज भी आया था कि क्रेडिट हो गया है आठ हज़ार एक सौ चौंतीस रुपया। तो मेरा फर्स्ट पेमेंट ये रहा और इसे आने में मुझे एक साल दो महीने लग गए हैं। काफ़ी मेहनत किया था मैंने, और ये सब आप सबों की मदद से हुआ है, आप सभी व्यूअर्स की मदद से। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में आपको कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त हुई होंगी।
और यदि कोई सवाल सुझाव हो तो आप कमेंट में ज़रूर कीजिए और लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ अठारह पॉइंट वन फोर डॉलर मेरा हुआ था, जो कि सत्ताईस नवंबर का जो रेट था वो सेवेंटी वन रुपीज़ पर डॉलर था और इस हिसाब से आठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये निन्यानवे पैसा होता था। तो मुझे ढाई सौ रुपये कम मिले हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, ढाई सौ रुपये कटा है, ज़्यादा नहीं, बहुत कम। तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिएगा। धन्यवाद।